नमस्कार दोस्तों आज कुछ प्रेम के बारे में चर्चा करेंगे पावर ओफ लव एग्जेक्टली प्रेम क्या है कैसे हम इसे अपनी जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा उतार सकते हैं दोस्तों प्रेम में बड़ी शक्ती होती है बहुत ताकत होती है तेकि अगर आप इस दुनिया को अपने वश में करना चाहते हो किसी को भी अपने वश में करना चाहते हो तो आपको प्रेम का सहारा लेना पूरता है प्रेम का ही सहारा लेना चाहते है ताकत से लोगों को जीत जा सकता है, जुकाया जा सकता है, उन्हें अपना नहीं बनाया जा सकता है, ताकत से किसी को मारा जा सकता है, उसे जिलाया नहीं जा सकता है, प्रेम मरे हुए लोगों में भी प्राण फोकने की ताकत रखता है, आपने सुना होगा ना, जो किसी बंधन में ना बांधे बंधे प्रेम के बंधन में हैं वे ही कसे तो किसी भी बंधन में नहीं बंते हैं वो प्यार के बंधन में बंधे बंधे चले आते हैं प्रेम मत वाले हाथियों को भी अपने वश में कर लेता है आशकल तो इंटरनेट का दौर है ना आपने बहुत सारे ऐसे वीडियो देखेंगे, कोई लड़की है, कोई जेंस है, वो शेरों के साथ खेल रहा है, अके लिए, शेरों ने क्या क्या उसके अंदर से उभरने वाली प्रेम की तरंगों को पकड़ लिया, वो शेरों के पृति इतना जादा प्रेम से भर गया कि शे जादा प्रेम करते हैं, प्रेम का मतलब देखें, इमोशनल अटेच्मेंट बिल्कुल मस समझेगा, प्रेम का मतलब यह नहीं कि आप किसी से इतना अटेच हो गए, इतना अटेच हो गए, कि डिपेंड हो गए उसके उपर, हमारा प्रेम किस तरह का होता है, हम किसी से प्रे प्रेम कीजिए विश्वास पैदा कीजिए प्रेम में और इसे अपनी जीवन में ज्यादा से ज्यादा उतारिए और इसे देने की कोशिश करिए देखे सबसे पहले याद रखे कि प्रेम है देने का नाम अगर आप किसी परसन को प्रेम करते हो तो उसे कुछ पानी की उमीद मत रखो आप सोचो कि नहीं मैं इसे प्रेम करता हूँ यह मुझे प्रेम करना चाहिए इसको मुझे यह देना चाहिए इसको मुझे वो देना चाहिए तो तो एसपेक्टेशन होगी ना मुझा कुछ दे प्रेम का हरा है, व्यापार ही को Buyam- Rem सै-इस इतना ही नहीं है, नहीं हमेशाacje हां, प्रेम कहुझे हो परचा हो रहा है। उसलिए हो रहा है क्योंकING आप प्रेम नहीं कर रहा है। आप सा-अथ-रभाजी कहर रहा है। व्यापार कर रहा है। और यह एक ऐसा व्यापार है जिसमें हमेशा लॉस ही होता है और जब आप एस्पेक्टेशन नहीं करोगे तो फिर क्या होगा हमेशा फाइदा होगा जब आप किसी को प्रेम करते हो तो उसे शिकायत कैसे करोगे आप जब आप किसी को प्रेम करते हो तो फिर आप हमेशा उसका बहला ही चाहोगे ना अच्छा ही सोचो के ना तो प्रेम कुछ दूसरी वाइबरेशन है ये कैसे पैदा होती है ये जीवन को जब आप समझने लगते हो जीवन क्या है बिना समझें से जीना मुर्खता है समझने का मतलब होश पूरवक जीना होश पूरवक जीने का मतलब समझ के साथ सही जन्थ से जब आप ध्यान करोगे तो फिर इस प्रेम के पृतिया आपके एक अलग समझ पैदा होने लगती प्रेम क्या है एक ultimate intelligence है प्रेम से बड़ा कोई ग्यान नहीं ध्यान की जो चरम सीमा है वो आपको प्रेम तक ले जाती है फिर उस प्रेम से करोगा जन्म लेता है करोगा अंतिम सोपान है किसी व्यक्ति का उसकी जीवन में उच्चितम यात तरह फिर वो करोगा से बढ़ जाता है फिर उस सबसे प्रेम करने लगता है, सब को याद करता है, सब की मदद करता है, वो करोना है, तो प्रेम के घ्यान को ले आओ जीवन में, आप समझ के साथ, थ्यान के साथ, और प्रेम करना शुरू करतो लोगों से बिना किसी अपिक छाओंगे, फिर देखो जीवन कितना आनं से पीजौबर जाता है अभी बिजनिस कर भी मकान करीदना वी करियर बनाना शूलिए अब यह करका प्रेम बाद में करेगे और जो और नमीदमें डूबहेएंगे आपको ऐसा लगता है यि सब करलेंगी तो मदम से आलजम भर जाएंगे इसलिए बऴ प्राफ मेहनत करते रहे तो ऐसा कभी नहीं होगा घर कितना भी बड़ा हो जाए आनंद नहीं आएगा प्रेम नहीं आएगा कुछ भी हो जाए लेकिन उसका प्रेम और आनंद से कोई संबंद नहीं बाहर की चीजों से प्रेम और आनंद का कुछ लेना देना नहीं प्रेम तो कोथी पड़पड जगमुआ पंदित भया न कोई धाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंदित होई जो प्रेम में डूब जाता है वो अतिनत ग्यानवान हो जाता है बाकी सब अग्यान प्रेम एक मात ग्यान तो प्रेम को अपने जीवन में आसे उतारना शुरू करिए बिना क किसी अपेक्षा के किसी को प्रेम करके तो देखिए प्रेड़ों को जानवरों को नदियों को पहाडों को छोटों को बड़ों को बच्चों को बोड़ों को करके तो देखिए सही एक हफता इस एक्सपेरिमेंट को करके देखिए करके देखिए सिर देखना फीलिंग कैसी फिर आप मुझे फीडबेक जरूर देना आप देखो कि अरे जीवन तो बदलने लगा और यह हो गई 100% इतने प्यार से मुझे सुनने के लिए आप सब बहुत बहुत धर्वाद